SUBSCRIBE करें हमारा YouTube channel top news networks, bell button दबाएं और नोटिफिकेशंस पाएं।
नमस्कार, मैं हूं निशा दीक्षित और आप देख रहे हैं TOP NEWS NETWORKS. राजधानी दिल्ली में एक बुजुर्ग डॉक्टर को उन्हीं के घर में बंधक बनाकर लाखों की लूटपाट की गई। घटना के समय परिवार के लोग रामलीला देखने गए थे। बदमाश लाखों का कैश और ज्वेलरी लेकर छत के रास्ते फरार हो गए। 65 साल के डॉक्टर पीके सिंह बत्रा परिवार के साथ मुखर्जी नगर की भाई परमानंद कॉलोनी में रहते हैं। ग्राउंड फ्लोर पर उनका क्लिनिक है। फर्स्ट फ्लोर पर बेटा मोहित, बहू और बच्चों के साथ रहते हैं। बेटे का गारमेंट शोरूम था जो फिलहाल सील है। सोमवार देर रात डॉक्टर बत्रा बेटे बहू के साथ रामलीला देखने गए थे। 11:30 बजे वे अकेले घर आए तो 4-5 बदमाश वहां मौजूद थे। उन्होंने डॉक्टर को बंधक बना लिया, मुंह में रुमाल ठूंस दिया, हाथ बांधते वक्त झटका दिया जिससे उनके हाथ की हड्डी टूट गई। चाकू से जांघ पर हमला किया, पीटा भी गया। रात 12:30 बजे मोहित घर पहुंचे तो घटना का पता चला। पुलिस का दावा है कि 5 लाख कैश लूटा गया है, जबकि चर्चा है कि 20 लाख से अधिक का सामान लूटा गया है। ऐसी और बड़ी खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, TOP NEWS NETWORKS. धन्यवाद।